यूपी बिहार में सोशल जस्टिस की राजनीति करने वाली पार्टियों पर परिवारवाद के आरोप लगते रहे हैं और ऐसे ही आरोप दुनिया को अलविदा कह गए मुलायम सिंह यादव पर भी लगते रहे. 5 दशक के अपने राजनीतिक करियर में उन्होंने अपने परिवार के कई सदस्यों की राजनीति में एंट्री करवाई. लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये स्टोरी परिवारवाद पर है तो ऐसा नहीं है. यह स्टोरी इसके ऊपर है कि कैसे 2012 के बाद से मुलायम सिंह का कुनबा बिखरता चला गया. बात इस पर भी करेंगे कि जिस akhilesh yadav के हाथों में मुलायम सिंह की विरासत है वो इसे किस हद तक संभाल पाएंगे. लेकिन सबसे पहले आप Uncut को फेसबुक, इंस्टा और यूट्यूब पर ज़रूर फॉलो कर लें. तो आपको याद होगा कि 2012 के विधानसभा चुनाव में मुलायम सिंह की समाजवादी पार्टी को यूपी में पूर्ण बहुमत मिला था. इस चुनाव का चेहरा मुलायम सिंह खुद थे, लेकिन जब मुख्यमंत्री बनाने की बारी आई तो उन्होंने अपने बेटे akhilesh yadav को कुर्सी दे दी. इस फैसले के बाद से ही परिवार में अंदर अंदर दरार आने लगी थी, लेकिन असली फूट दिखी 2017 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले. ये वो दौर था जब उनका परिवार दो धड़ों में बंट गया. एक तो akhilesh yadav का धड़ा और दूसरा अखिलेश के चाचा शिवपाल का धड़ा. परिवार के दो धड़ों में बंटने के पहले वो सिर्फ बेटे को नहीं बल्कि अपनी बहुओं से लेकर भाइयों, भतीजों, भतीजियों और उनके बच्चों तक को पॉलिटिक्स में एंटर करवा चुके थे. लेकिन अखिलेश का कद पार्टी में सबसे बड़ा होता चला गया. 2012 में akhilesh yadav पहली बार यूपी के सीएम बने. वो पार्टी के नेशनल प्रेसिडेंट भी बने और अब तक अखिलेश को 3 बार पार्टी का नेशनल प्रेसिडेंट बनाया जा चुका है. ये वो समाजवादी पार्टी है जिसका जन्म 1992 में हुआ था. इसी साल मुलायम सिंह के भाई रामगोपाल यादव राज्यसभा के लिए चुने गए. ये वो समय था जब shivpal yadav को इटावा कोऑपरेटिव बैंक का चेयरमैन बनाया गया. लेकिन यह साफ था कि परिवार में मुलायम सिंह की पहली पसंद जो है वो बेटे अखिलेश है. ऐसे में कहा जाता है कि 2007 में मायावती की बसपा से मिली हार के बाद से ही मुलायम सिंह बेटे अखिलेश को यूपी की राजनीति में ज्यादा समय बिताने को कहने लगे. तब अखिलेश सांसद थे, ऐसे में उन्हें दिल्ली का मोह छोड़कर यूपी की बागडोर संभालने की ओर बढ़ने को कहा गया. यहीं से अखिलेश की राजनीति का उदय शुरू हुआ और जब 2012 का चुनाव हुआ तब जीत के बाद समाजवादी पार्टी वालों की चाहत तो ये थी कि मुलायम सिंह फिर से सीएम बने, लेकिन कुर्सी अखिलेश को दे दी गई. कहते हैं कि तब शिवपाल सिंह इसके खिलाफ थे, जबकि रामगोपाल और बाकी का पूरा परिवार मुलायम सिंह के इस फैसले के साथ खड़ा था. लेकिन जैसा कि मैंने बार बार बताया कि इस फैसले के बाद परिवार में दरार बढ़ने लगी. इसी दरार का नतीजा था कि शिवपाल खुले में अखिलेश के विरोध में आ गए, वहीं रामगोपाल अखिलेश के हर फैसले के साथ खड़े रहे. ऐसी ही एक घटना 13 सितंबर 2016 की है, जब akhilesh yadav ने शिवपाल से सभी मंत्रालय छीन लिए. हुआ यह था कि मुलायम सिंह ने शिवपाल को पार्टी का स्टेट प्रेसिडेंट बना दिया था. माना जाता है कि इसका बदला लेने के लिए अखिलेश ने उनसे सब कुछ छीन लिया. इसके जवाब में शिवपाल ने अखिलेश के 7 फेवरेट लोगों को पार्टी से बाहर कर दिया. इसके बाद एक दूसरे के लोगों को दोनों ने लगातार निशाना बनाया.
ऐसे ही सिलसिले में जब अखिलेश ने शिवपाल के 3 चहेते लोगों से मंत्री पद छीन लिया तो इसके जवाब में मुलायम सिंह ने रामगोपाल यादव को 6 साल के लिए पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया. यह सब चरम पर तब पहुंच गया जब मुलायम ने रामगोपाल और अखिलेश को पार्टी से 6 सालों के लिए बाहर कर दिया. दोनों पर घोर अनुशासनहीनता का आरोप था. हुआ यह था कि 2017 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले अखिलेश ने अपने 325 कैंडिडेट्स की एक लिस्ट जारी की थी. इसमें कई ऐसे नाम नदारद थे जिन्हें एक दिन पहले जारी की गई लिस्ट में मुलायम सिंह ने जगह दी थी. इसके बाद तो बड़ा खेल हो गया. अखिलेश को पार्टी से बाहर किए जाने के 3 दिन बाद पार्टी ने अखिलेश को एक मत से नेशनल एग्जीक्यूटिव चुन लिया. हालांकि मुलायम सिंह ने इस फैसले को रिजेक्ट कर दिया था, फिर भी नेशनल एग्जीक्यूटिव बनाए जाने के बाद अखिलेश ने शिवपाल को पार्टी के यूपी चीफ के पद से हटा दिया. इसके बाद शिवपाल ने अपनी ही पार्टी बना ली, लेकिन किसी भी चुनाव में उनकी नई पार्टी ढंग का प्रदर्शन नहीं कर पाई. हाँ, ये जरूर हुआ कि परिवार में पड़ी फूट ने 2017 के विधानसभा चुनाव से लेकर 2019 के आम चुनाव तक पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया. शायद इसी का नतीजा था कि 2022 के विधानसभा चुनाव से पहले अखिलेश और शिवपाल फिर से साथ आ गए. ऐसे में 2017 की तुलना में 2022 के चुनाव में समाजवादी पार्टी के प्रदर्शन में सुधार हुआ, फिर भी अखिलेश की पार्टी चुनाव हार गई. हार तो हुई थी. राष्ट्रपति चुनाव में शिवपाल ने एनडीए कैंडिडेट द्रौपदी मुर्मू के फेवर में क्रॉस वोटिंग कर दी, जिसके बाद समाजवादी पार्टी ने एक चिट्ठी में कहा कि माननीय shivpal yadav जी, अगर आपको लगता है कि कहीं ज़्यादा सम्मान मिलेगा तो आप वहां जाने के लिए स्वतंत्र हैं. शिवपाल ने तो सिर्फ क्रॉस वोटिंग की थी. मुलायम सिंह की बहू aparna yadav तो 2022 के विधानसभा चुनाव में भाजपा में ही शामिल हो गई. ऐसे में सवाल ये है कि बड़ी मेहनत से मुलायम सिंह ने जिस पार्टी को यहाँ तक पहुंचाया, अखिलेश की लीडरशिप में उस पार्टी का फ्यूचर क्या होगा? सवाल तो ये भी है कि नेताजी के निधन के बाद उनका कुनबा एकजुट होगा या बिखर जाएगा. तो देखते हैं कि भविष्य में क्या होता है. आप देखते रहिए Uncut. मेरा नाम है तरुण.